Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं फैक्ट्स About Human Body. कुछ नॉर्मल फैक्ट्स की बात कर रहे हैं यहाँ पर। एक ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल लेवल कह लीजिए या फिर नॉर्मल फंक्शन कह लीजिए या फिर नॉर्मल पैरामीटर, ठीक है। तो सभी इसमें कवर हो रहे हैं। तो क्या-क्या फैक्ट्स हैं ह्यूमन बॉडी के बारे में, जैसे कि लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा है, स्मॉलेस्ट बोन कौन सी है, या फिर बोन्स कितनी हैं, तो ये सारी चीज़ें इसमें हम कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम fact about the human body. First आता है हमारा लार्जेस्ट ऑर्गन ऑफ बॉडी। एक ह्यूमन बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा होता है? तो इसका आंसर है स्किन। स्किन क्या है? बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है। स्किन क्या कर रही है? हमारे पूरे बॉडी को कवर करती है, तो स्किन को हम एक ऑर्गन बोलते हैं, ठीक है। तो कई बार आपसे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि स्किन जो है एक टिश्यू है या फिर एक ऑर्गन है, तो आपने कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो स्किन जो है वो एक ऑर्गन है। नेक्स्ट आता है हमारा लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन। हमारे बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं उनमें सबसे लार्जेस्ट कौन सा होता है? लीवर। इसका आंसर है liver. Total number of muscles, हमारी बॉडी में टोटल कितनी मसल्स प्रेजेंट होती हैं? सिक्स थर्टी प्लस जो है वो हमारे बॉडी में मसल्स प्रेजेंट होती हैं। लॉन्गेस्ट बोन, लंबी, सबसे लंबी बोन कौन सी है? फीमर। नेक्स्ट आता है स्मॉलेस्ट बोन, सबसे छोटी बोन कौन सी है हमारे बॉडी के अंदर? स्टेप्स, जो कि हमारे कान में प्रेजेंट होती है, स्टेप्स। हार्डेस्ट बोन, हमारे बॉडी की सबसे हार्ड बोन कौन सी होती है? टीथ। टीथ में जो इनेमल होते हैं उन्हें हम हार्डेस्ट बोन बोलते हैं। नेक्स्ट आता है स्मॉलेस्ट मसल। स्मॉलेस्ट मसल कौन सी है? तो स्टेप्स मसल जो है वो सबसे स्मॉल मसल होती है। लार्जेस्ट मसल कौन सी होगी यहाँ पे? ग्लूटस मैक्सिमस जो है वो लार्जेस्ट मसल है। Total number of bones 206 जो है वो हमारी टोटल बोन है। नेक्स्ट आता है फिल्टर ऑफ द बॉडी। कौन सा ऐसा ऑर्गन है जो फिल्ट्रेशन का काम करता है हमारी बॉडी में? तो किडनी जो है वो हमारे बॉडी में फिल्ट्रेशन का वर्क करती है। पंप ऑफ द बॉडी, यानी कि हमारी बॉडी में पंपिंग का काम क्या कर रहा है? तो हार्ट यहाँ पर पंपिंग का काम कर रहा है। हार्ट क्या करता है? हमारे ब्लड को पंप करता है और उसके थ्रू ही जो ब्लड है वो पूरे हमारे बॉडी में सर्कुलेशन का वर्क करता है या फिर सर्कुलेट होता है। नेक्स्ट है टोटल नंबर ऑफ वर्टिब्रा कितने हैं हमारे बॉडी में? 33। नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना होता है? 37 degree Celsius. Normal heart beat कितनी होनी चाहिए एक पर्सन की? 72 पर मिनट, बीट पर मिनट, ठीक है। Normal respiratory rate, normal respiration rate जो है वो 16 टू 20 पर मिनट जो है वो नॉर्मल रेस्पिरेशन रेट होना चाहिए। नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120/80 एम एम एच जी जो है एक हेल्दी पर्सन का नॉर्मल टेम्परेचर होना चाहिए। तो जो हम ये पूरा पैरामीटर डिस्कस कर रहे हैं वो एक हेल्दी पर्सन का पैरामीटर है।
Number of ribs, number of ribs होती हैं हमारी ट्वेंटी फोर होती हैं और ट्वेल्व पेयर में होती हैं, ठीक है। यहाँ पर ट्वेल्व पेयर लिखे हैं तो मतलब क्या है, टोटल कितनी हमारी ट्वेंटी फोर रिब्स होती हैं। Total number of bones in arms, यानी कि हमारे आर्म्स में टोटल कितनी बोन्स होती है, thirty. Total number of bones in leg, leg में कितनी टोटल बोन्स होती हैं, ट्वेंटी नाइन। हमारी बॉडी में एक ह्यूमन हेल्दी पर्सन के बॉडी में स्ट्रॉन्गेस्ट मसल कौन सी होती है, मैस्टर, यानी कि जो, जो होता है, जो हमारा जा होता है वो स्ट्रॉन्गेस्ट मसल होती है, टंग है या फिर यूट्रस है। लार्जेस्ट एनिमल एलिमेंट्स, ठीक है, लार्जेस्ट अमाउंट हमारी बॉडी में uh, क्या ऐसी चीज़ है जो लार्जेस्ट अमाउंट में हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है, तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है वो हमारी बॉडी में लार्जेस्ट अमाउंट में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट आता है वाटर परसेंट ऑफ बॉडी, हमारे बॉडी में कितने परसेंट जो है वो वाटर का अमाउंट होता है, तो हमारे बॉडी जो है वो sixty five to seventy five percent हमारे बॉडी में वाटर प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट आता है स्पाइनल नर्व्स, स्पाइनल नर्व्स कितनी होती है, thirty one pairs. Volume of blood five to six litre, यानी कि हमारी बॉडी में कितना ब्लड होता है, एक हेल्दी पर्सन की बॉडी में कितना ब्लड, कितने अमाउंट में ब्लड होता है, तो फाइव टू सिक्स लीटर जो है एक हेल्दी पर्सन की बॉडी में ब्लड का अमाउंट होता है। नेक्स्ट है मोस्ट कॉमन ब्लड टाइप, तो ओ और ए पॉजिटिव, ओ पॉजिटिव जो है वो कॉमन ब्लड टाइप होते हैं। And least common blood type यानी कि बहुत कम जो ब्लड टाइप देखने को मिलता है वो ए बी नेगेटिव जो है, ठीक है। उसके बाद आता है largest part of the brain, brain का जो लार्जेस्ट पार्ट होता है वो कौन सा होता है, सेरिब्रम। सेरिब्रम जो है वो लार्जेस्ट पार्ट होता है ब्रेन का। तो ये कुछ नॉर्मल पैरामीटर था एक ह्यूमन बॉडी का। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.